हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं CAMPUS शेयर के ऊपर, क्योंकि दोस्तों CAMPUS शेयर ने आज लो से लगभग 6% की रिकवरी करी है और लगभग 1 से 2% की गिरावट में शेयर आज ने क्लोजिंग दी है, लेकिन इंट्राडे के अंदर लगभग शेयर 8% तक गिर गया था और वहां से 2% एक काफ़ी मीनिंगफुल रिकवरी है और अब जल्द शेयर हो सकता है 400 के पार। और क्या होंगे कल के टारगेट यानी 13 मई के टारगेट, जानेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा दोस्तों। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप देख सकते हैं आज का चार्ट, लगभग दोस्तों शेयर खुलता है 345 पे और वहां से लो लगाता है लगभग 325 का, एंड वहां से शेयर रिकवरी करता है और आप देख सकते हैं शानदार रिकवरी है, लगभग 5.68% की रिकवरी है। और जिस हिसाब से आज शेयर ने रिकवरी करी है, कल के दिन डेफिनेटली एक अच्छी तेज़ी आपको Campus Activewear शेयर में डेफिनेटली देखने को मिल सकती है। एंड अगर आप आज के मार्केट्स की बात कर ले तो गिरावट होना तो आज लाजमी था, क्योंकि advance decline ratio plus Nifty आज ब्लड बात करता हुआ देखने को मिला। लगभग 359 पॉइंट्स की गिरावट आज निफ्टी में देखने को मिली है। बैंक निफ्टी 1100 पॉइंट्स गिरते हुए देखने को मिले और निफ्टी मिड कैप इंडेक्स लगभग 640 अंक गिरता हुआ देखने को मिला है। तो ओवरऑल आज मार्केट बियरिश मूड में था और ये हफ्ते दो तीन हफ्ते देखे तो पूरा जो मार्केट है वो बियरिश ट्रेंड की तरफ दर्शा रहा है। एंड अगर बात करें तो दोस्तों निफ्टी ने जो आज लो छुआ है वो दोस्तों अगर बात करें तो रशिया यूक्रेन का वॉर हुआ था उसके भी नीचे का आज लो छुआ है। तो डेफिनेटली आज मार्केट्स के लिए काफ़ी बुरा दिन था और अब अटकलें लगाई जा रही है कि बियर मार्केट एक साइकिल होता है, वो साइकिल में अब बियर मार्केट इंडिया में आता हुआ देखने को मिल रहा है। एंड अगर बात करें Campus Activewear की तो आप देख सकते हैं छह सौ, तीन सौ चालीस पर दोस्तों आज शेयर ने क्लोजिंग दी है, लगभग 2.43% की गिरावट हुई है। लेकिन आप देख सकते हैं 344 का चार्ट प्राइस पर दोस्तों गूगल चार्ट पर दिखा रहा है, लेकिन वो एडजस्टमेंट नहीं है दोस्तों। स्टॉक, अ, तीन बजकर तीस मिनट तक 344 के भाव पर कामकाज कर रहा था, but due to adjustment stock की क्लोजिंग आती हुई देखने को मिली है 340 के ऊपर। एंड अगर बात करें दोस्तों आज के हाई की तो दोस्तों तीन सौ पैंतालीस रुपये पिचासी पैसे का शेयर का हाई है। आज स्टॉक पॉजिटिव में नहीं आता हुआ देखने को मिला, क्योंकि दोस्तों आज कोई कारण भी नहीं था, क्योंकि निफ्टी आज काफ़ी बड़ा फॉल दिखाया है। और डेफिनेटली दोस्तों जब इतने बड़े-बड़े फॉल्स मार्केट्स में आते हैं तो एक शॉर्ट कवरिंग का जो मूव है वो डेफिनेटली मार्केट में रोल आउट होता है। और आज 300 पॉइंट्स ट्रिपल सेंचुरी से ज़्यादा गिरावट आज निफ्टी ने कर दी है, तो डेफिनेटली एक अच्छी रिकवरी अब आपको मार्केट्स में देखने को मिल सकती है। और वो रिकवरी 100-200 पॉइंट्स की भी हो सकती है और 300-400 पॉइंट्स की भी हो सकती है, क्योंकि दोस्तों जब भी इतनी गिरावट मार्केट्स में होती है तो एक शॉर्ट कवरिंग जो है वो डेफिनेटली होती है। हाँ, उसके बाद अगर मार्केट्स गिरे तो अलग है, लेकिन एक डेफिनेट शॉर्ट कवरिंग आपको मार्केट्स में ज़रूर देखने को मिल सकती है। लेकिन अगर आप बात करें स्टॉक के रेजिस्टेंस की तो आप देख सकते हैं रेजिस्टेंस वाइज स्टॉक के अब कुछ ही रेजिस्टेंस बचे हैं, 377 एंड 406।
अगर 377 का रेजिस्टेंस कल के दिन ये शेयर रीच कर देगा, वैसे 10 परसेंट हो जाता है, जी हाँ दोस्तों, जिस हिसाब से आज शेयर ने क्लोजिंग दी है वहाँ से 10 परसेंट ऊपर रेजिस्टेंस आएगा। लेकिन अगर कल के दिन ये शेयर ने पॉसिबली कर दिया टच, तो आप कह सकते हैं कि चार सौ रुपये इंट्राडे के अंदर शेयर आता हुआ देखने को मिलेगा। लेकिन अगर अपन बात करें इंट्राडे के रेजिस्टेंस की, तो आप बात तीन सौ पैंसठ रुपये, जी हाँ तीन सौ पैंसठ रुपये भी एक मेजर रेजिस्टेंस है। अगर तीन सौ पैंसठ रुपये के ऊपर शेयर निकलता है तो एक बढ़िया तेज़ी आपको शेयर में देखने को मिल सकती है। और जिस हिसाब से शेयर में एंड में रिकवरी आई है, एक अच्छी तेज़ी आपको डेफिनेटली इस शेयर के अंदर देखने को मिल सकती है। वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम एक डाउन ट्रेंड दर्शा रहा है, क्योंकि अगर आप वीकली एवरेज देखें तो थर्टी परसेंट था और कल के दिन ट्वेंटी परसेंट था, तो गिरावट आज के दिन होनी थी, बट डेफिनेटली एक अच्छी रिकवरी देखने को मिली। दैट मीन्स कि जो डिलीवरी का आंकड़ा है वो काफ़ी पॉजिटिव आता हुआ देखने को मिलेगा। एंड कंपनी की अगर अपन शेयर होल्डिंग पैटर्न को चर्चा करें तो आप देख सकते हैं कंपनी में प्रमोटर्स के पास सबसे ज़्यादा हिस्सेदारी है, उन्हें पता है क्या महत्व है अपनी इक्विटी का। प्लस अगर बात करें एफ I S की, तो एफ I S ने भी अपनी लगभग हिस्सेदारी इक्वल रखी है, three point six nine percent की एफ I S की हिस्सेदारी है। एंड पब्लिक इन्वेस्टर्स के पास लगभग 18.43% का हिस्सा है। दैट मीन्स कि सब पूरे अगर अपन शेयर होल्डिंग पैटर्न समझे तो लाजवाब शेयर होल्डिंग पैटर्न है, सब जगह आप कह सकते हैं कि इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड कंपनी ने शेयर होल्डिंग पैटर्न जमाया है। एंड अगर बात करें कंपनी की मार्केट कैपिटल की, तो आप देख सकते हैं Relaxo footwear, Bata India, Metro Brands, उसके बाद कैंपस का नाम आता है। और दस हज़ार करोड़ की कंपनी है ये, और डेफिनेटली बारह तेरह हज़ार तक भी गई थी इसकी market capital, but due to the correction in markets थोड़ी बहुत आप कह सकते हैं गिरावट इसके प्राइस में आती हुई देखने को मिल रही है। एंड अब फाइनली दोस्तों स्टॉक के चार्ट्स को अगर स्टडी करें तो दोस्तों आप देख सकते हैं स्टॉक लगभग इस लेवल पर था, लगभग 344 के लेवल्स पर, एंड वहाँ से गिरावट करता है, स्टॉक लो लगाता है 328 का, लगभग ये समय था नौ बजकर तीस मिनट का, एंड वहाँ से रिकवरी आती है लगभग दोस्तों 12 बजे तक, 12 बजे तक शेयर होता है तीन सौ बयालीस रुपये। एंड देन अगेन दोस्तों स्टॉक में बिकवाली आती है, आप देखें तो यहाँ से फिर गिरता है शेयर, तीन सौ तीस रुपये का बॉटम छूता है, एंड देन अगेन एंड में एक रिकवरी आती है। तो आप होप सो आपको चार्ट पैटर्न समझ आ रहा होगा कि स्टॉक कल के दिन स्टार्टिंग में भले ही गिरेगा, लेकिन फिर आपको एक अच्छी रिकवरी शेयर में देखने को मिलेगी और फिर से एक अप ट्रेंड आपको कल शेयर में देखने को मिल सकता है। एंड अब अगर बात कर ले दोस्तों पाँच दिन के चार्ट्स की, तो आप देख सकते हैं नया नया आईपीओ लिस्ट होता हुआ देखने को मिला है। खुलते ही शेयर ने हाई लगाया 420 का, वहाँ से बिकवाली करता करता शेयर लगभग इस लेवल पर आ गया, 325 का लो था जो शेयर ने आज लगाया, और वहाँ से रिकवरी आई है। बल्कि अगर अपन पैटर्न को ढंग से फॉलो करें दोस्तों, हर दिन इसने अपने लो तोड़े, लेकिन आज के दिन स्टॉक ने अपने लो से कई गुना ऊपर क्लोजिंग दी है। तो ये काफ़ी अच्छा सिग्नल है और आई थिंक सो दोस्तों कि नियर टर्म में ये शेयर आपको डेफिनेटली 400 की तरफ जाता हुआ देखने को मिल सकता है। और आने वाले एक महीने के अंदर 300 आप कह सकते हैं कि 410 से 420 रुपए तक का मिनिमम टारगेट आपको Campus Activewear ब्रांड आईपीओ में देखने को मिल सकता है। एंड अब अगर बात कर ले दोस्तों कल के टारगेट्स की, तो जैसे आपसे स्टॉक ने रिकवरी दी है, कल मेरी यही सलाह होगी 330 से 335 की रेंज में अगर आपको ये शेयर मिले तो डेफिनेटली आप इस स्टॉक के अंदर खरीदारी करने का विचार बनाएं और इंट्राडे के अंदर तीन सौ पचास रुपये तक का मिनिमम टारगेट आपको Campus Activewear footwear shoes में आपको देखने को मिल सकता है। एंड अब अगर बात कर ले लॉन्ग टर्म टारगेट्स की, तो दोस्तों आने वाले दो से तीन साल डेफिनेटली इस कंपनी के हो सकते हैं और आने वाले दो से तीन साल में मिनिमम पाँच सौ से सात सौ रुपये तक का लक्ष्य आपको इस शेयर में देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों दैट्स इट फॉर वीडियो. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you friends watching this video.